नमस्कार, आपके साथ मैं हूं Mukta Singh और आप देख रहे हैं Shreshth Bharat. 13 फरवरी से आंदोलन कर रहे किसानों और सरकार के बीच मामला फिर अटक गया है। चौथे दौर की बातचीत में सरकार ने किसानों को 5 फसलों पर MSP guarantee देने पर रजामंदी जताई थी, लेकिन किसान संगठन कह रहे हैं कि सभी फसलों पर MSP guarantee के बिना काम नहीं चलेगा। सरकार उनकी मांगे नहीं मानती है तो 21 फरवरी को वो फिर दिल्ली कूच करेंगे। अभी 200 संगठनों के बैनर तले किसान पंजाब हरियाणा के शंभू बॉर्डर पर डटे हुए हैं। आखिर कितनी जायज है MSP guarantee की मांगे और इस पर कितना खर्च आता है, इसके सभी आर्थिक पहलुओं पर खास पैनल के साथ शुरू करते हैं खास चर्चा। हमारे साथ जुड़ रहे हैं अर्थशास्त्री अजय दुआ जी और साथ ही हैं किसान नेता जेबा खान। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले जेबा जी आपसे शुरुआत करते हैं, तो बातचीत के सारे रास्ते बंद हो गए हैं,
थे और अभी नहीं बंद हुए हैं, काट रही है और किसानों को भ्रम में रखना चाहती है। और चूंकि बातचीत है, मैं ये बोलना चाहती हूँ, ये कोई नई मांग नहीं है, ये तो पिछली ही वाली मांग है जो सरकार की सहमति बन गई थी और सरकार के वादे के बाद सिंघू बॉर्डर और किसान आंदोलन से सारे किसान वापस गए थे। ये वही सारी मांगे हैं जिसे सरकार ने अब तक पूरा नहीं किया है। और ना ही सरकार की बातों से जिस तरह का उनका रवैया है, ये लगता है कि आगे भी सरकार का कोई इरादा है इन MSP का legal guarantee और कानून बनाने की। वो दिख नहीं रहा है कि सरकार इसमें कोई सीरियस है। लगातार मतलब ये मुद्दों से भटकाने की कोशिश की जा रही है, टाइम को कैसे भी आगे बढ़ाया जा रहा है, ये डाइवर्सिफाई करना चाह रही है सरकार। यहाँ पर तो MSP पे लीगल कानून मांगा जा रहा है, जो सरकार ने वादे किए थे उसको पूरा कीजिए, लेकिन ये 5 क्रॉप्स पे आप MSP देंगे, दलहन पर देंगे, ये क्या है? फिर प्रॉब्लम तो वही रह गए 5 सालों के लिए। 5 सालों के बाद फिर क्या होगा, किसान फिर आएंगे क्या? आप ये सोचिए मुक्ता जी, 2 साल से ज्यादा का समय बीत गया, लेकिन सरकार जो पिछले वादे की थी उसे अब तक पूरा नहीं की, तो क्या guarantee है कि फिर जो अब वादे आज कर रही है उसको पूरा करेगी सरकार?
यानी जो सरकार आपको ऑफर कर रही है आप उससे सहमत नहीं हैं।
देखिए, जो किसानों के सीधी सीधी मांग है MSP की, आप उसको पूरा कीजिए, आप डाइवर्सिफाई मत कीजिए मैटर को, जो मांग रहे हैं वो दीजिए। आप कर्ज माफी नहीं कर रहे हैं, लखीमपुर के किसानों को इंसाफ नहीं मिला है, सब चीज पर आप जानती हैं कि स्नेहा मुक्ता जी के किस तरह सरकार जो है लगातार गलत नैरेटिव्स किसानों के बारे में देश में फैलाने की कोशिश कर रही है। और अभी भी नेशनल मीडिया जो है और जो मोदी मीडिया है, चैनल्स के माध्यम से क्या दिखा रही है, कितने 2 किसान शहीद हो चुके हैं, इस आंदोलन में और कितने युवा जो हैं और कितने किसानों को गंभीर चोटें आई हैं। मैं तो खुद जाकर रात पूरा अस्पताल में देखी हूँ और शांतमय तरीके से चल रहा है। कौन से देश में अपने किसानों को रोका जाता है? ये लोकतंत्र की हत्या है या नहीं है? किसानों को रोका जा रहा है पंजाब के अंदर और हरियाणा से जिस तरह आंसू गैस के गोले छोड़े गए, जिस तरह गोलियां छोड़ी गई, बेहद ही निंदनीय और शर्मनाक है। पूरे दुनिया में हर जगह किसानों के पसीने बहते हैं, लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि हमारे देश में किसानों का खून बह रहा है और ये सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ता है किसानों के खून से, क्योंकि सरकार तो 4-5 पूंजीपतियों की सरकार है ना, ये गरीबों की सरकार है, ना किसानों की सरकार है, ना मजदूरों की सरकार है, ना महिला सुरक्षा से इसे कुछ लेना देना है। मतलब मैं गई थी खुद खनौरी बॉर्डर को जाके देख कर आई, शंभू बॉर्डर को देख कर आई, बहुत अफसोस हो रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे कोई दूसरे देश का बॉर्डर हो। और जिस तरह की तैयारियां की गई हैं, अर्धसैनिक बल लगाए गए हैं, पूरे तरह से बैरिकेडिंग की गई है, बहुत ही निंदनीय और दुखदाई है। कड़े शब्दों में मैं निंदा करती हूँ। अगर इतनी ही सरकार गंभीर होती चाइना के बॉर्डर पर तो अच्छा लगता, चाइना इतना अंदर नहीं आता। अगर मणिपुर में इतनी गंभीर होती तो इतने महीने मणिपुर नहीं जलता और मणिपुर की महिलाओं की अस्मिता बच गई होती। लेकिन सरकार अपने देश के किसानों को लेकर इतनी क्रूर हो रही है, ये लोकतंत्र की हत्या है और ये पूरी तरह से अराजकता है। सरकार अराजकता पर उतरी हुई है और उल्टा नेशनल चैनल के माध्यम से किसानों को ही गलत दिखाया जा रहा है।
चलिए हम RS Paroda जी सर आपसे पूछना चाहेंगे, आप कृषि विशेषज्ञ हैं, आज जिस तरह से जो किसान आंदोलन कर रहे हैं, पहली बात तो आप उससे कितने सहमत हैं, दूसरी बात यह कि जो सभी फसलों पर MSP की मांग कर रहे हैं, आपके हिसाब से कितना फीजिबल है, कितना जायज है?
देखिए, पहली बात तो यह है कि कोई भी परिवार का सदस्य अपनी मांग कर सकता है। देखना यह है कि वो जायज़ कितनी है और उसमें आपस में कितना संवेदनशील उसको मुद्दे को लिया जाता है और उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है, उसके ऊपर डिपेंड करता है। MSP का जो इशू है वो आज से नहीं, सन 65 से लागू है और भारत सरकार कोई सी भी गवर्नमेंट रही हो पहले प्रोक्योरमेंट करती रही है और प्रोक्योरमेंट के द्वारा हमने अपनी फूड सिक्योरिटी को भी जो है सुदृढ़ किया है और हमने जो है अपने खाद्यान्नों को भी जो है भंडारण को बढ़ाया है। अब प्रश्न ये है कि ये जो मांग की जा रही है वो है कि इसको एक कानूनी दर्जा दिया जाए और जो MSP का जो मुद्दा था डॉक्टर स्वामीनाथन कमेटी का, वो ये था कि जो ये कॉस्ट एंड प्राइस कमीशन है, इसकी जो कैलकुलेशन होती है वो कैलकुलेशन के अंदर जो MSP plus C2, वो C2 का अभी भी मुद्दा आगे किसानों के सामने खड़ा हुआ है और उसके लिए एक कमेटी भी बनाई गई। उस कमेटी को पिछली जुलाई से वो कार्य कर रही है। मेरे ख्याल से 37 उनकी मीटिंगें हो चुकी हैं, 26 उसके सदस्य हैं और उसकी जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस है उसमें कानूनी जो है इसको जामा पहनाने वाली बात है, उसको टर्म्स ऑफ रेफरेंस में नहीं रखा गया है। उसमें है कि इसको किस तरह से इफ़ेक्टिव और ट्रांसपेरेंट, पारदर्शक किया जाए। तो पता नहीं उस कमेटी की क्या रिकमेंडेशंस अब तक आई हैं। और सवाल ये है कि हमें ये देखना है कि हम प्रोक्योरमेंट जो करते आए हैं, पंजाब के किसानों को, हरियाणा के, इन लोगों ने हमें हरित क्रांति दी है और इस प्रोक्योरमेंट का सिलसिला आज का नहीं है। ये प्रोक्योरमेंट अगर हम देखें तो पिछले 3 साल में प्रोक्योरमेंट कम हुआ है, करीब करीब 5 मिलियन टन का अनाज जो है वो कम खरीदा गया है। तो इसका मतलब है कि उधर तो बचत हुई होगी ना कुछ तो। अच्छा रहा कि हम 6.7% तक का प्रोक्योरमेंट करते रहे हैं अब तक, और उस पर खर्चा जो है वो करीब करीब जो है 2 लाख, 2.25 लाख, 2.5 लाख तक का होता रहा है। और कृषि से जो भारत को हमारी जो कंट्रीब्यूशन है वो 17% है। तो अगर हम देश की जो आमदनी को देखें, उसका बजट को देखें तो 45 लाख करोड़ का है। 45 लाख करोड़ में अगर 17% कंट्रीब्यूशन एग्रीकल्चर का लिया जाए तो करीब करीब जो है हमारा 8 से 10 लाख जो है करोड़ रुपए का हिस्सा बनता है। उसमें खर्च जो है करीब करीब सारी जो भी सब्सिडीज़ ली जाती हैं उसमें MSP को भी जोड़ा जाए तो करीब 4 लाख जो है करोड़ की करीब आती है। तो प्रश्न ये आ रहा है कि अब आगे क्या किया जाए, और उसके लिए हमें ये सोचने की आवश्यकता है कि किसानों को किस तरह से हम अपना विश्वास दिला पाएँ। ये ज़रूरी होता है कि एक मुझे लगता है कि जो मिसट्रस्ट की बात है वो सामने आ गई है कि न किसान ट्रस्ट कर रहे हैं न सरकार भी ट्रस्ट कर रही है।
जी जी
तो आपस में मिलजुल करके बात तो करनी होगी और बातचीत चल रही है, वो मैं समझता हूँ कि सही तरीके से है या नहीं है ये तो किसान लोग और आपस में दोनों पार्टियाँ बताएंगी, पर हमें इसमें कुछ जो है दोनों तरफ से लेना भी होगा और देना भी होगा।
जी।
और उसके लिए प्रोक्योरमेंट को जो अभी भी हम जो है MSP में करीब करीब 22 फसलों को प्रोक्योर करते हैं, जो मतलब MSP जो है 22 फसलों पर डिसाइड की जाती है।
जी
प्रोक्योरमेंट तो खैर थोड़ी फसलों पे है, तो जहाँ जहाँ ज़रूरत है, अब भारत सरकार की स्कीमें भी हैं। एक तो कि जो है प्रोक्योरमेंट की MSP की हो गई, एक इन्होंने जो है PM आशा निकाली है स्कीम। PM आशा में जो है दो तरीके उन्होंने सुझाए हैं कि स्टेट गवर्नमेंट या तो PDPS मतलब डिफरेंशियल जो पेमेंट है उस पर ऑयल सीड पे अलाउ किया है, तो आप कोई भी या तो एक ये प्रोक्योरमेंट जो है वो सिक्योरिटी उसकी पेमेंट पे की जाए जितना उसका प्राइस है, या फिर जो डिफरेंशियल पे की जाए, तो उसमें 2000 करोड़ रखे हैं इन्होंने, तो उसको बढ़ाया जा सकता है।
जी
और जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़े, अब जैसे प्याज के किसानों को दिक्कत आई महाराष्ट्र में, तो वहाँ पे फिर प्रोक्योरमेंट का मुद्दा उस टाइम में लाना चाहिए। अगर यहाँ पे दिक्कत आ रही है, और प्रोक्योरमेंट बहुत सारी स्टेट्स में नहीं होता, क्योंकि बहुत सी स्टेट्स में तो कंजम्पशन भी हो रहा है, हम हमारा जितना फूड प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको कंज्यूम भी तो कर रहे हैं, तो सारा तो प्रोक्योर नहीं होगा।
जी
तो ये कहना कि सारा प्रोक्योर करेंगे तो 10 लाख जो है वो करोड़ रुपए का खर्चा होगा, तो इसकी कैलकुलेशन भी ज़रा सही तरीके से जो हमारे वैज्ञानिक या अर्थशास्त्री हैं वो करके देखें।
जी जी, तो इसके क्या फाइनेंशियल इम्प्लीकेशंस हो सकते हैं ये ज़्यादा बेहतर बता पाएंगे अजय दुआ जी। सर, आपने सुना किसानों की आप मांग सुन रहे हैं, आपके हिसाब से कितना जायज़ है हर क्रॉप पर MSP, क्या पॉसिबल है और MSP guarantee पर कितना खर्च आएगा? दूसरा सवाल यह कि जो स्वामीनाथन रिपोर्ट लागू करने की बात कर रहे हैं तो आपके हिसाब से कितना फीजिबल है?
मैं मुक्ता जी ये कहना चाहूँगा कि हमें किसानों से कोई ही मुठभेड़ जैसा हमें वातावरण लाने की जरूरत नहीं। ये स्पष्ट है कि किसानों को जो योगदान उनका है, जैसे अभी डॉक्टर बड़ौदा साहब ने कहा 17 से 18 GDP किसानों से आता है और दुनिया भर में पूरे कृषि क्षेत्र आज को सब्सिडी मिलके ही रखा जा रहा है। WTO में एक बहुत बड़ी चर्चा हुई इस विषय के ऊपर, मैंने भी कई बार इसके अंदर हिस्सा लिया था जरा कि हर जगह किसानों को सरकार की तरफ से सब्सिडी दी जाती है।
जी
तो अब प्रश्न है, अगर कोई अमीर देश है यूरोप का, वो काफी हद तक दे सकता है सब्सिडी। हमें अपनी हमारी इनकम कितनी है, हमारे खर्चे दूसरे कितने हैं, वो देख के उस हिसाब से हमें भी किसानों को कुछ ना कुछ सस्ते दरों पे कई चीज़ें देने की आवश्यकता है, उसके अंदर मेरे मन में कोई शंका नहीं।
जी।
अब प्रश्न है कि किसे हम कहेंगे सफिशिएंट है, मतलब वो मुमकिन है। अभी जैसे बताया गया, अभी तक हमारा किसानों से भी पूरा मिला के देश में 4-4.5 लाख रुपए है और बजट हमारा 40 लाख करोड़ के अंदाजन का केंद्र का है। अब प्रश्न है कि वो 10% ही है, 4.5 लाख करोड़, और अगर उनका योगदान 17-18% है, शायद हेडरूम है हमारे पास और सब्सिडी देने का। अब किस रूप में सब्सिडी दी जाए जिससे छोटे से छोटे किसान को जो ड्राई फार्मिंग करता है उसके तक कुछ पहुंचे, हमें उसका भी काफ़ी केयरफुलनेस करना पड़ेगा। नहीं तो क्या होता है जी, हम सब्सिडी देते हैं वो बड़े किसान को चले जाते हैं, हम सब्सिडी देते हैं जिसके पास पहले ही पानी का बंदोबस्त है उसको जा रही है। हमारा msp भी अगर आप देखा जाए, हम ज़्यादा हद से msp अमीर और बड़े किसान को ही दे रहे हैं जिसके पास अपनी सुविधा है। तो मैं ये चाहूँगा कि ज़रूर सरकार सब्सिडी किसानों को बढ़ाए, पर वो सब्सिडी जिनको ज़रूरत है, आवश्यकता है, उसके लिए चाहिए। और यही बीजेपी के लिए अपना धान, अपनी फसल माता उन्हें मिले, तो फिर हम दे रहे हैं जिनको पहले सब्सिडी क्या है, तो इसलिए सब्सिडी कि msp ही तरीका है, उसके ऊपर दो मत हो सकते हैं। और वही सरकार के सामने है कि किसानों ने मांगा था, हमारी 2 साल पहले मांगा था, सरकार ने कुछ आश्वासन दे के उस टाइम समझौता किया। हमें कमेटी बैठी रहना ना ले, जैसे परोदा साहब जिनको सब कुछ मालूम है कर चुके हैं, अभी तक करते कि सरकार सीरियस है।
सर आपकी आवाज़ क्रैक हो रही है, तब तक हम परोदा सर से पूछते हैं। सर, जैसा कि अभी अजय दुआ जी ने बताया कि WTO जो है वो किसी भी देश के किसानों को सब्सिडी देने से मना करता रहा है। अब किसान कह रहे हैं कि आप उनकी बात ना सुनिए और आप हमें उन्हें अपनी फसल एक्सपोर्ट करने की छूट दी जाए। तो पहला तो उनका ये है, ये कैसे होगा?
ऐसा है कि अगर देखा जाए, कंपेयर किया जाए तो हम 2% ऑफ टोटल जीडीपी का सब्सिडी किसानों को देते हैं, और अगर इसको अमेरिका से तुलना की जाए तो हम बहुत नीचे हैं, पर वो उसको और तरीके से किसानों को सपोर्ट करते हैं, वो उसको सब्सिडी नहीं कहते। अगर मान लिया दूध ज़्यादा हो गया तो उनको कहेंगे कि आप चाहे दूध फेंक दीजिए, हम आपको पैसा दे देंगे, या उसकी आप जो है पनीर बना दीजिए, या उसका जो है कुछ और प्रोडक्ट बना दीजिए और फिर उनको आप बेचिए। या जैसे सोयाबीन है नीचे चली गई तो उन्होंने किसानों को सपोर्ट किया और फोर्स किया WTO के द्वारा कि बाहर के देशों में वो अपना सोयाबीन को इंपोर्ट करें, और हम इंपोर्ट कर रहे हैं, तो वो भी तो एक खर्चा है। उस खर्चे को हम कम कर सकते हैं, यहाँ पे हम प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं। हमारी बहुत जो है अब भारत की इतनी जो खेती में प्रगति हो चुकी है कि हम हर चीज़ को पैदा कर सकते हैं अगर उसके बारे में प्रॉपर ध्यान दिया जाए। अब आप देखिए कि चावल है, अब चावल का एक्सपोर्ट बंद हो गया। अब 20 मिलियन टन तक का हम गेहूं और चावल पिछले 4-5 साल में एक्सपोर्ट कर रहे थे। अब ये कहा गया कि नहीं, जो है वो सिर्फ बासमती जाएगा। इधर हमने जो है वो प्याज का एक्सपोर्ट बंद कर दिया, अब गेहूं का एक्सपोर्ट बंद हो गया। तो ये switch on and switch off जो स्ट्रेटजी है ये हेल्प नहीं करेगी। हम WTO में या ग्लोबलाइजेशन में तो पहले ही पीछे हैं, हम बहुत आगे जा सकते हैं। अभी तक हमारा एक्सपोर्ट 55 बिलियन US dollar तक का हो चुका है, इसको हम 100 बिलियन तक एग्रीकल्चर में ले जा सकते हैं, प्रोवाइडेड उसके लिए स्ट्रेटजी। और जो भारत सरकार कह रही है कि आप डाइवर्सिफाई करो, ये तो हम भी कहते हैं कि भाई अब ग्रीन रिवॉल्यूशन बहुत हो चुका, हमने जो है अपने प्राकृतिक संसाधनों को ओवर एक्सप्लॉइट किया है, तो उनके ऊपर अब हमें ऐसी तकनीकी को लाना है जिससे कि या तो फसल चक्र बदल दें जिसमें जो है भूमि की शक्ति बढ़ जाए और हमें ज़्यादा खर्चा ना करना पड़े किसानों को।
जी
तो उनकी आमदनी दूनी की भी बात सरकार कर रही है, तो सरकार किसानों को जो है किसान सम्मान निधि के अंदर भी पैसा दे रही है। तो इंटेंशंस तो हैं, पर कहीं ना कहीं किसानों में अभी तक कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, ऐसा मुझे लग रहा है। और जब ये पिछली बार
कॉन्फिडेंस की कमी दिख रही है। अजय दुआ जी, अगर आप देखिए तो 21 मांगे जो हैं किसानों की, उसमें पेंशन और किसान कर्ज माफी भी शामिल है। अब आप किसान कर्ज की बात करिए तो आपको लग रहा है ये मुमकिन है? क्योंकि एक आंकड़े के मुताबिक किसानों पर 20 लाख करोड़ रुपए का कर्ज है, दूसरी तरफ पेंशन की मांग कर रहे हैं कि 5,000 रुपए पेंशन मिलना चाहिए। तो आपको लगता है कि सरकार उतना दे पाने में सक्षम है? कितना बोझ पड़ेगा सरकारी खजाने पर?
गुप्ता जी देखिए, सारी 21 की 21 जो उनकी डिमांड है उसको सरकार सबको तो मान नहीं पाई और ना ही वो मुमकिन है, और कहीं उसके अंदर मेरे हिसाब से आवश्यक भी नहीं।
जी
वो थोड़ा सा अपना बनाना होता है, चार्टर मेमोरेंडम बनाना होता है, और कई कई संघ होंगे, किसी ने ये मांगा, किसी ने वो मांगा, सबकी डिमांड्स को लिख के दे दिया गया है। मैं ये अवश्य चाहता हूँ कि किसानों को सपोर्ट ज़्यादा दिया जाए पहले से। तो हमारे पास क्षमता जरूर है, हमारे बजट में है, और अभी जो फिगर रोदा जी ने दिया, मैं तो उससे भी बढ़ के कहने वाला हूँ कि कृषि स्टेट सब्जेक्ट है, सेंटर का सब्जेक्ट नहीं है। तो हमें स्टेट्स के बजट कितना है वो भी इस बजट के अंदर शामिल करना चाहिए। अगर हमने 29 या 30 जो स्टेट्स हैं उनके भी बजट देखे और कृषि उनकी डायरेक्ट जिम्मेदारी है, तो आप देखेंगे ये 2-2.5% भी नहीं रहता, तो 0.5% रह जाएगा उनके बजट मिला के। तो हाँ, एक बारी जरूर 1965 में जैसे कहा गया, सेंटर ने जिम्मेदारी ले ली कि कृषि उत्पन्न बढ़ाना है तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस हम देंगे। ये वैसे काम स्टेट्स का है, तो और स्टेट्स, कई स्टेट्स अभी भी करती हैं, कुछ कोई तेल के लिए कर रही है, कोई कॉटन के लिए कर रही है, स्टेट सपोर्ट भी है, तो उनकी जिम्मेदारी के अनुसार। तो इसलिए मैं ये कहना चाहूँगा कि आपको देश भर में एक जैसे रूल्स, एक जैसे सब्सिडी पॉसिबल नहीं है। अगर कोई एरिया है जहाँ पे 50% 60% एरिया अभी भी पानी से दूर है, वंचित है, और उसको बस रेन वाटर पे ही डिपेंड करना पड़ता है, वहाँ पे सरकार की जिम्मेदारी ज़्यादा हो जाती है कि ड्राई एरियाज में भी सब्सिडी दे, और वो सब्सिडी ड्राई एरियाज में अपने इरिगेटेड एरिया की तुलना में ज़्यादा रहेगी।
जी
तो हम एक जैसा देश भर के लिए किसानों का सोल्यूशन लाने का प्रयत्न ना करें।
जी।
बहुत विविध विविध प्रकारों की अड़चन है और विविध प्रकार की सरकारों के अंदर क्षमता है।
अच्छा, साथ ही किसानों का ये भी कहना है कि उनको मनरेगा के तहत भी लाया जाए, जो अपने खेत में काम कर रहे हैं तो मनरेगा के जरिए उन्हें पैसे दिए जाएं। तो जैसा आपने बोला कि ये सारी 21 मांगे मांगना शायद संभव नहीं है।
मैं तो ये कहूँगा जी, मनरेगा में अभी तक बहुत हमें संशोधन करने की जरूरत है।
जी
मैं हमेशा उदाहरण देता हूँ कि मनरेगा का शुरुआत हुई थी 1972 में महाराष्ट्र में, रोजगार हमी योजना, एम्प्लॉयमेंट guarantee स्कीम। वहाँ तो सरकार ने एक नियम कानून लगा के सरकार सबको आश्वासन दिया है कि अगर किसी को काम चाहिए और 3 हफ्ते के अंदर, 21 दिन के अंदर अगर सरकार नहीं दे पाती 5 किलोमीटर के एरिया में जहाँ पे वो आदमी रहता है, तो सरकार तहसीलदार को उनको पूरी वेजेस बिना काम किए भी देनी पड़ेगी, क्योंकि वो उनका कानूनी अधिकार हो गया। और इसलिए हर जिले में कलेक्टर, जिसे डीसी कहते हैं, कलेक्टर कहते हैं, डीएम कहते हैं नॉर्थ में, उनको जिम्मेदारी से स्कीम्स चुननी पड़ती हैं, कौन सी स्कीम्स अवेलेबल हैं जहाँ पे ये लीगल अपनी जिम्मेदारी पूरी कर पाए। तो मेरा ये कहना है, पब्लिक पहले देखा जाए कि अगर पब्लिक के कोई कामों में आप अपनी जिम्मेदारी पूरी कर सकते हैं तो पब्लिक स्कीम को किया जाए। अगर पब्लिक स्कीम नहीं तो जरूर देखिए प्राइवेट स्कीम्स पे भी जहाँ पे खर्चा कर रहे हैं लोग, वो खर्चा अगर बंद हो जाएगा तो किसानों को अपने आप सपोर्ट मिल जाएगा और इनके ये जो EGS के मनरेगा के नीचे रजिस्टर्ड लोग हैं वो वहाँ पे काम जा पाएंगे।
जी
तो वो उनको उसके अंदर कुछ लॉजिक है, पर प्राधान्यता देनी पड़ेगी कि पहले पब्लिक सेक्टर काम, सरकारी काम अगर वो नहीं हुए तो उसके बाद खासगी या प्राइवेट कामों में भी मनरेगा में जो लेबर जाता है उसको सरकार और उनको तनख्वाह दे।
जी। तो ज़ेबा जी, आपने दोनों मेहमानों की बातें सुनी, आप क्या कहेंगी? जाहिर सी बात है ये 21 मांगे मांगना तो शायद संभव नहीं होगा, कैसे बनेगी बात अब? आप लोग भी समझ रहे हैं कि इतना आसान नहीं है।
देखिए, नियत और मंशा,
दूसरा, अगर आप देखिए तो ये जो हड़ताल चल रही है उससे आपका भी बहुत नुकसान हो रहा है, अब जनता का नुकसान हो रहा है, रेलवे बंद है, सड़कें बंद है, सब्जियां नहीं पहुंच पा रही हैं, आप भी वो नुकसान झेल रहे हैं। तो कब तक की तैयारी है, आखिर कैसे बनेगी बात? दोनों लोगों को कहीं ना कहीं सामंजस्य से दोनों को बैठाना तो पड़ेगा ही।
देखिए बिल्कुल नुकसान सभी का है इसमें, और सरकार तो इस तरह जो बैरिकेड की है, सड़कों को रोकी है, ये गलत है बिल्कुल। और देने की मंशा होनी चाहिए, नियत होनी चाहिए। अगर देने की मंशा हो तो बड़े बड़े उद्योगपति, पूंजीपतियों के हजार हजार करोड़ के कर्ज माफ कर दिए जाते हैं, पर अपने देश के किसानों को जो MSP पे लीगल कानून देने में सरकार को इतना समय लग रहा है, वादे करके तो उठा दी थी किसान आंदोलन से, लेकिन 2 साल से ज्यादा का समय होने के बाद भी कोई सुनवाई नहीं, कोई कार्रवाई नहीं, कुछ भी बात नहीं सुनी, कान पर जू नहीं रहेगा। और जब फिर से किसान मजबूर होकर दिल्ली की तरफ चला, कुछ किया तो तरह तरह से रोका जा रहा है। और अब वादों को मानने के बजाय, MSP पे कानून बनाने के बजाय बहलाने में, फुसलाने में और डाइवर्सिफाई करने में लगी हुई है सरकार।
तो एक बात यहाँ पर मैं ये भी बोलूंगी कि सरकार की जो मंशा है वो सिर्फ पूंजीपति को कुछ पहुंचाने में उसका इंटरेस्ट दिखता है, देश के किसानों को फायदा पहुंचे इंटरेस्ट उसमें नहीं है सरकार का। ये पूरा मतलब आप 10 साल के इतिहास को आप उठा के
यानी जेबा जी, हर मुद्दे से बड़ा मुद्दा है मिसट्रस्ट का। आप लोगों को अब सरकार पर भरोसा नहीं है, आपको उनके वादों पर भरोसा नहीं है, इसलिए अब आप एक्शन चाहते हैं।
बताइए ना, आप ही बताइए मुक्ता जी के अगर भरोसा कैसे किया जाए जब 2 साल 2.25 साल के अवधि में भी, काल में भी जो पिछले वादे नहीं की पूरा सरकार, तो अब लगता है कि अब जो कर रही है ये सिर्फ आंदोलन को पीछे करने के लिए नहीं कर रही है, इन वादों को पूरा करेगी सरकार, कैसे किसान यकीन कर ले।
जी तो सर, परोदा सर, चलते चलते आपका क्लोजिंग स्टेटमेंट, क्योंकि आप इसके विशेषज्ञ हैं, मैं चाहूंगी आपने भी सारी बातें आप समझ रहे हैं, आपको क्या लगता है कैसे खत्म होगा ये आंदोलन?
देखिए जी, एक बात तो है कि हमें आपस में मिलकर के एक दूसरे का विश्वास लेना होगा। और जैसा दुआ जी ने कहा कि कृषि जो है एक स्टेट सब्जेक्ट है और एक सिर्फ सेंटर के ऊपर ही सारी रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है।
जी,
अगर कल को राजस्थान में बाजरा को प्रोक्योर करना है तो राजस्थान की भी रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है और उसमें आपस में तेलमेल करने के लिए जिस तरह से हमने जीएसटी काउंसिल बनाई है, क्यों ना एक कृषि में एक ऐसी काउंसिल बन जाए जो फार्मर्स की वेलफेयर की नेशनल काउंसिल हो, जो आपस में बैठ कर के इन मुद्दों का, पानी है, अगर पानी एक प्रदेश में ज़्यादा है दूसरे में नहीं है, वो नहीं दे रहे हम, और फर्टिलाइज़र की प्रॉब्लम है या फिर जो है बीजों की प्रॉब्लम है, तो इन सब का समाधान निकाला जा सकता है जिस तरह से जीएसटी काउंसिल ने निकाला है। दूसरा यह है कि हर एक जो हमारी सोसाइटी में, चाहे वो बैकवर्ड क्लास है, चाहे वो शेड्यूल कास्ट है, चाहे वो शेड्यूल ये क्या कहते हैं दूसरे जितने भी और वर्ग हैं, उनके लिए तो हमारे पास में कमीशंस हैं। एक किसान के लिए लगातार रेगुलर कमीशन क्यों ना हो, ताकि उनकी प्रॉब्लम को समय समय पर समझा जा सके और उसका समाधान निकाला जा सके, ना कि वो जब सड़क पे आ जाएं तब हम सोचें कि इनकी कोई प्रॉब्लम को हमें देखना है। They are part of our system और हमें इन पे गर्व होना चाहिए। और ये नहीं कि अगर वो एजुटेशन के लिए आ रहे हैं तो अब हम उनके लिए जो है पूरे पूरे जो है रोक टोक कर दें, उनको ये कर दें, तो इससे ये लगता है कि भाई हमें आप पे विश्वास नहीं है, आप कुछ गड़बड़ कर जाओगे।
बिल्कुल।
तो वो बात भी थोड़ी।
अजय दुआ जी, चलते चलते आप क्या कहेंगे, आपका क्लोजिंग स्टेटमेंट, कैसे खत्म होगा ये पूरा आंदोलन? जाहिर सी बात है किसानों को उनकी फसल का उचित दाम तो मिलना ही चाहिए, लेकिन जैसा आपने बोला 21 मांगे मानना संभव नहीं है। कि आपके हिसाब से क्या हल है इसका?
हाँ, मैं मुक्ता जी ये कहना चाहूंगा कि सरकार से दो डिमांड बड़ी की गई है। एक, MSP को लीगल बैकिंग दी जाए, दूसरा तो स्वामीनाथन कमेटी की रिकमेंडेशन जो काफी साल पहले दी गई थी उनको सरकार मान्य करे। मैं चाहूंगा कि स्वामीनाथन कमेटी के उसके सिफारिशों पे सरकार को कुछ राजमंदी दिखानी चाहिए, कारण वो जो रिक्वायरमेंट है, सरोदा साहब मेरे से अच्छा एक्सप्लेन कर पाएंगे कि कॉस्ट प्लस C2 जो है, C2 के दो एलिमेंट है जी। एक कि किसान फैमिली लेबर लगाते हैं, कि उस लेबर को भी आप वैल्यू दीजिए, ये मत समझिए कि लेबर जीरो कॉस्ट का है, कारण वो कहीं और जाके काम कर सकता है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो है ही, तो उसको गिनना चाहिए। और दूसरा कि जो जमीन सरकार, जो जमीन की जिस किसान उसके ऊपर फसल लगाता है, तो उस जमीन की भी रेंटल वैल्यू को जरूर है कि वो किसान अपने आप कुछ ना करे, किसी और को किराए पे दे सकता है। तो C2 के ये दो एलिमेंट्स हैं, ये दोनों मुझे लगता है उसके लॉजिकल बेस है। सरकार को कॉस्ट जो बताया गया, सब्सिडी दी गई तो कॉस्ट कम हो जाता है, सब्सिडी नहीं दी गई तो कॉस्ट बढ़ जाता है। कॉस्ट प्लस ये जो दो चीजें हैं, ये दोनों में कुछ लॉजिक है। एक तरफ स्वामीनाथन जी को भारत रत्न दे रहे हैं और दूसरी तरफ से हम कह रहे हैं कि उनकी जो सिफारिशें हैं वो हम उसको मान्य नहीं कर सकते कि उनको उन्होंने इलॉजिकल कहा चीज है। मुझे ये लगता है आप MSP बढ़ाते रहिए, सतत बढ़ाते रहिए, क्योंकि कॉस्ट बढ़ जाते हैं, पर वो लीगल बेसिस पे कर सकते हैं कि नहीं वो मेरे मन में भी शंकाजनक विषय है। पर कॉस्ट को कैसे करना वो स्वामीनाथन जी ने जो दिया हुआ है, एक मार्ग दिखाया हुआ है, हमें उसके ऊपर चलना है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का इस पूरी चर्चा में जुड़ने के लिए और बहुत ही विस्तार से चीजों को समझाने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।